एलो फ्रेंड्स मैं वाईपी सिंग फ्रॉम गॉर्वर्मेंट पॉलिटेखनिक बदाई हूँ और जैसा हमने लास्ट वीडियो में अपने डिसकस किया था इलेक्टिकल प्रोपर्टीज को और उसमें हमने टॉपिक स्टार्ट किया था डाइलेक्टिक स्ट्रेंथ तो डाइल एक्टिक स्ट्रेंड एस्टी एम डी वन फोर नाइन इस टेस्ट में हमारे सेंपल की प्रिप्रेशन हम किस तरह से करते हैं कि स्पेशी मैं और सेंपल प्रिप्रेशन सेंपल की प्रिप्रेशन करने के लिए हम कोई भी जो मैटरियल हमारा है जिसके हमें सेंपलिंग करने हैं उसकी एक सीट फॉर्म करेंगे और सीट में से हम क्या करते हैं फोर इंच लैंथ की एक स्ट्रिप या जिसको हम प्लैक कहते हैं प्लैक को क्या करेंगे कट कर लेंगे और इसकी जो ठिकनेस होगी ठिकनेस आफ सेंपल मैटेरियल वो जनरली हम क्या लेते हैं 0.8 mm2 3.2 mm ठीक है लेंग क्या होगी 4 इंच इसको गटा बड़ा भी सकते हैं और जो सेंपल की ठिकनेस जो होगी वो हमारी क्या होगी 0.8 mm से 3.2 mm अगर इंच में कल्कुरेट करें तो 0.03 2 इंच 2 0.125 इंच ठीकनेस होनी चाहिए इस पैसिमेन की ठीकनेस अगर हमारी 2 mm से अधिक होती है तब हम डाइ इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ को अधिक्यूप्मेंट द्वारा अधिक्ट्रिक sc अधिक है तो हम क्या यूज करेंगे अगर शोच Кई अधिकनेस जो है इल dobre इंच अधिक है तो हम क्या करेंगे अधिकनेल का यूज करेंगे अधिकनेhos जिससे पहले फ्लेश ओवर के चांस जो है, वो क्या हो जाएंगे, हमारे कम हो जाएंगे, ठीक है, इसलिए हम क्या करेंगे, टू एम एम से अधिक अगर थिकनेस होगी तो आईल का यूज रहेंगे, जिससे की फ्लेश ओबर की चांस कम हो जाए अब बात करेंगे इसको प्रोसीजर की प्रोसीजर को जानने के लिए हम इसका सबसे पहले फिगर ड्रॉ कर लेते हैं जानने के लिए जानने के लिए कम इसकते हैं कि राती जानने के लिए हम जानने के लिए पहले अपगाद की बाता हैं तो क्या लगए हुए है दो इलेक्ट्रोड जैसे अगा हमने डिस्कुस किया था इसमें टैस्ट में हमारे क्या होते हैं दो इलेक्ट्रोड लगए होते हैं जिनके बीच में हम क्या करते हैं जो स्पेसिमें सेंपल होता है हम उसको फिक्स करते हैं यह क्या हो जागा हमारा टैस्ट स्पेसिमें टैस्ट स्पेसिमें लेंद फॉर इंच और थिक्नेस हमारी क्या रहा है गी जीरो पॉइंट टू थी पॉइंट टू एमें ठीक है इस टैस्ट को करने के लिए दो मेतड होते हैं हमारे शॉट टर्में फर्स्ट है हमारा शॉट टर्न मेतड और सेकंड है स्लो रेट अफ राइज मेतड तो दोनों ही मेतड हमारे जो है इसी एप्रिटर से हम कर सकते हैं जिसमें पहला मेतड जो है शॉट टर्म तो शॉट टर्म मेतड में हमारे क्या है दो एक्रोस इलेक्टोड लगी होती है जिनके बीच हमारे क्या है टेस्ट اسस्पेसी मेन होता है और इसमें जो बोल्टेज है हमारा उसे हम 0 से मैक्सिमम बोल्टेज तक राइज करते हैं और जो मैक्सिमम बोल्टेज है उसको हम Rライ инд कैसे करेंगे एक uniform rate से voltage को rise करते हैं और voltage हमारा कब तक rise होगा? जब तक sample material break down ना कर जाए ठीक है? और इसमें जो voltage rise करने की rate होती हमारी voltage rising of rate वो 100, 500, 1000, 3000, etc. बोल्ट पर सेकंड और ये maximum हमारी कहा तक रहेगी? जब break down होगा ठीक है? तब तक हमारी कहा रहेगी? इसी तरह से rising rate जो है voltage की वो rise करती रहेगी तो ये था हमारा first method short term method second जो है slow rate of rise method slow rate rise method में भी हमारे दो इलेक्ट्रोट रहेंगे बीच में टेस्ट specimen रहता है लेकिन इसमें क्या करते हैं कि जो initial हमारा voltage होता है यानि approximately उसका हम 50% voltage एक बार में एप्लाई करते हैं ठीक है तो 50% voltage एक बार में एप्लाई कर देते हैं इसके बाद में क्या है voltage increase किया जाता है एक uniform rate से ठीक है तो दोनों difference क्या हो गया इसमें हम क्या कर रहे थे कि zero से maximum तक एक uniform rate से voltage को rise कर रहे थे और यहाँ पर क्या है कि उसका हमने 50% voltage क्या किया है एक साथ एप्लाई किया है और उसके बाद में हम क्या कर रहे है voltage को एक uniform rate से increase कर रहे है और यह increase हमारा कब तक रहाएगा जब तक की breakdown ना हो जाए ठीक है तो यह था हमारा dielectric strength test क्या है झील झील क्या म् झील